आज मैं आपके साथ बहुत ही healthy नाश्ते की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि है बच्चों का टिफिन बॉक्स या फिर पूरे परिवार के लिए भी बनाओगे तो बहुत ही कम तेल का इस्तेमाल करना पड़ता है। सिर्फ एक चम्मच तेल लगता है इस नाश्ते को बनाने में। ढेर सारी सब्जियाँ, poha और सूजी का यह नाश्ता, इसको ग्राइंड करने के लिए ना तो हमें मिक्सी का ग्राइंड जार का इस्तेमाल करना होता है। नमस्कार फ्रेंड, मैं हूँ संगीता और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी अपनी रसोई में। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हम लेंगे एक कप यहाँ पर poha और यहाँ पर सबसे पहले हम इसको धो लेंगे। दो गिलास पानी से मैं धो रही हूँ ताकि इसमें से जो भी धूल मिट्टी वगैरह लगी हो निकल जाए और इसको हम छलनी में ही धोएंगे ताकि एक्स्ट्रा पानी नीचे निकल जाए। तो कितनी इसमें से डस्ट निकल रहा है। अब हम इसको भिगाने के लिए रखेंगे एक बर्तन में, क्योंकि हम यहाँ पर ग्राइंडिंग जार का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं और poha हाथ से ही मसल जाए, इसलिए हम इसको भिगाने के लिए रखेंगे थोड़ी देर पानी में। एक बर्तन में हम लेंगे यहाँ पर एक कप के बराबर ये बारीक वाली सूजी, मोटी भी होगी तो भी चलेगी। एक कप सूजी लिए, एक कप poha लिया है। poha को हमने भिगाने के लिए रख दिया है और सूजी को भिगाने के लिए हम यहाँ पर लेंगे दही। दही डालने से एक तो टेस्ट बढ़ जाता है, दूसरा इसका टेक्सचर भी अलग ही हो जाता है। और ज़्यादा खट्टी दही का इस्तेमाल नहीं करना है। दोनों चीज़ों को हमने अच्छे से मिला लेना है ताकि सूजी अच्छी तरीके से यहाँ पर दही को अब्जॉर्ब कर ले और भीग जाए। अब यहाँ पर हम इसको ढक लेते हैं। अगर हम दही की जगह पानी डालेंगे तो नाश्ते में वो स्वाद ही नहीं आएगा, फिर नाश्ता अच्छा नहीं बनेगा, इसलिए दही का इस्तेमाल करना है। और अब हम इसमें कट करेंगे कुछ सब्जियाँ भी। तो एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, एक टुकड़ा मैंने गाजर को बारीक से चॉप करना है। जितनी भी सब्जियाँ लेनी है बारीक ही चॉप करनी है। शिमला मिर्च लिया एक टुकड़ा, लाल वाला, एक हरा वाला, और एक टुकड़ा मैंने पनीर का भी लिया है। और भी सब्जियाँ मन चाहिए यहाँ पर आप ले सकते हैं और कट कर सकते हैं। और सब्जियाँ डालने से ना इसमें एक तो नाश्ते में स्वाद बढ़ता है, दूसरा ये नाश्ता खाली खाली सा ना बनता है। तो सारी सब्जियों को हम क्या करेंगे, एक बर्तन में निकाल लेते हैं और इसमें कुछ मसाले भी यानी कि और कुछ फ्लेवर भी मिला लेते हैं, जिससे कि बच्चे को खाने में भी अच्छा लगेगा और healthy नाश्ता भी है। तो इसको हमने सारी चीज़ों को बारीक से ही चॉप करना है। यहाँ पर आप धनिया भी डाल सकते हैं। तो जो हमने पनीर का टुकड़ा लिया था उसको मैं कट नहीं करूँगी, कट करने से ना थोड़े से बड़े से चंक से रह जाते हैं, तो इसलिए हम इसको कद्दूकस कर लेते हैं। यहाँ पर चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। अब बच्चे टिफिन तो खाएंगे ही, इतना healthy नाश्ता जो बन रहा है और स्वादिष्ट भी बहुत बनता है। कम तेल का इस्तेमाल होता है, लेकिन अगली बार ज़रूर से बोलेंगे कि इसी तरीके का नाश्ता बनाओ। तो यहाँ पर मैंने नॉर्मल मेयोनीज़ लिया था, इसमें मैंने थोड़ा सा टमाटर का सॉस ऐड कर दिया है, अच्छी तरीके से मिला लिया है। साथ में यहाँ पर थोड़े से रेड चिली फ्लेक्स डालेंगे और थोड़ा सा यहाँ पर ऑरिगेनो। अगर आप ऑरिगेनो वगैरह ना भी डालो ना तो थोड़ी सी हरी वाली चटनी डाल दीजिएगा, जो कि प्याज टमाटर वगैरह करके हम बनाते हैं, वो चटनी से ना बहुत अच्छा सा स्वाद आता है। धनिया पुदीने की नॉर्मली हल्का सा नमक डालेंगे इसमें, सारी चीज़ों को बढ़िया से मिला लेंगे ताकि नमक मिर्च सब्जियों में अच्छी तरीके से मिल जाए।
ये हमारे अंदर की स्टफिंग हो गई तैयार। अब जो हमने poha भिजाने के लिए रखा था यहाँ पर, अरे पूरी तरीके से भीग चुका है poha. हाथों से भी थोड़ा सा इस तरीके से मसलेंगे तो देखिए अच्छे से मैश हो रहा है। इसको हम एक छलनी में रखेंगे ताकि जो भी इसमें पानी वगैरह होगा वो नीचे चला जाएगा और इसका पानी थोड़ा सा हम हाथों से भी टाइटली इस तरीके से दबा देंगे। थोड़ी देर छन्नी में रखेंगे और उसके बाद हम इसको रखेंगे यहाँ पर एक परात में, ताकि सारी चीज़ें हम एक साथ इसमें मिला लें। और साथ में हमने जो सूजी को यहाँ पर रखा था दही के साथ मिला करके, इसको भी हम खोल लेते हैं इसका ढक्कन और इसको चेक कर लेते हैं। एक कप दही और एक कप सूजी हमने मिला लिया था। दही तो अच्छी तरीके से यहाँ पर सूजी में मिल चुकी है और सूजी अच्छी तरीके से यहाँ पर सॉफ्ट हो चुकी है। दोनों चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं। अगर हमें इस नाश्ते को स्पॉन्जी बनाना हो, जैसे इडली वगैरह रहती है, तो यहाँ पर आप baking powder, baking soda, Eno fruit salt कुछ भी चीज़ें ऐड कर सकते हो। यहाँ पर मैं हल्का सा नमक डाल रही हूँ, नमक तो डालना ही है। हाथों से ही मैश कर रही हूँ ताकि दोनों चीज़ें अच्छी से मिल जाए, नमक भी इसमें मिल जाए। मैंने थोड़ी सी इसमें दही भी ऐड कर ली है। अगर आप इसको प्लेट में बना रहे हो या फिर टिक्कियों के शेप में बना रहे हो हाथों से, तो आप इसमें दही दोबारा ना डालें। मुझे थोड़ा सा इसका बैटर यहाँ पर थोड़ा सा पतला करना था। इडली स्टैंड को हम अच्छे से ऑयल से ग्रीस करेंगे ताकि ये निकालते टाइम अच्छे से यहाँ पर निकल जाए, चिपके ना। दो चम्मच ही मैंने इसमें दही मिलाया था और सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद हम लेंगे यहाँ पर ये इडली वाले प्लेट है और एक एक चम्मच हम डालेंगे जो हमने बैटर बनाया है। और पहले ना हाथों में लगाना है पानी, हाथों में ये चिपकता है इसलिए हम पानी लगाएंगे और पानी लगाने से चिपकता नहीं, थोड़ा सा फ्लैट करेंगे। अब एक एक चम्मच हम डालेंगे बीच में ये स्टफिंग, यानी कि जो हमने सब्जियां इसके लिए कट करी थी अच्छे से मिला रखी थी, इसको भी अच्छे से मिला लेंगे और ऊपर से फिर से डाल देते हैं एक चम्मच के जितना ये बैटर, ताकि ये ढक जाए ऊपर से। क्योंकि ये हाथों में चिपक रहा था तो इसलिए पानी लगाओगे तो ये हाथों में नहीं चिपकेगा। ढक देने हैं पूरी सब्जियां हमने जितनी डाली हैं अच्छी तरीके से। अब ये स्टीम होने के लिए तैयार है, लेकिन हम बच्चों का नाश्ता बना रहे हैं यानी कि टिप्पन का, तो थोड़ा सा सजा धजा के स्टीम करेंगे। हल्का सा यहाँ पर ऑरिगेनो या फिर रेड चिली फ्लेक्स से छिड़क दीजिएगा। अब खाने में इंटरेस्ट भी बढ़ जाता है फिर। अब ये स्टीम होने के लिए तैयार है, तो स्टीमर में हम पानी गर्म करने के लिए रख देंगे पहले ही। और अब दोनों प्लेटों को यहाँ पर डाल देते हैं स्टीम होने के लिए। पहले पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे और उसके बाद हम जैसे दोनों प्लेटों को रखेंगे इसमें ढक्कन लगाएंगे। और क्योंकि यहाँ से थोड़ा सा स्टीम निकल रही थी तो मैं यहाँ से इसको बंद कर देती हूँ। गैस का फ्लेम यहाँ पर बिल्कुल मध्यम पे कर देंगे और पंद्रह मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे और फिर इसको चेक करेंगे।
तो हमने इसमें कुछ नहीं डाला तो ये इसमें फूले नहीं हैं, नाश्ता ऐसे ही बन के तैयार हुआ है। यदि आपने इसमें कुछ बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा वगैरह डाला होता तो नाश्ता और ज़्यादा फूल के तैयार होता है। अभी स्टीम हो चुके हैं, पंद्रह मिनट इसको हो गए हैं। दोनों प्लेटों को हम बाहर निकाल लेंगे, हल्का सा ठंडा होने देंगे। अब नाश्ता तो बन गया है, इसमें एक तड़का भी देते हैं। पैन में मैंने एक चम्मच के जितना नॉर्मल vegetable तेल गरम किया है, बटर भी डाल सकते हैं। एक चम्मच हमने राई के दाने डाले हैं या फिर सरसों के दाने, जैसे चटकेगा दो चम्मच के जितने वाइट वाले हैं यहाँ पर तिल डाल देते हैं। गैस का फ्लेम हमने यहाँ पर बिल्कुल मध्यम पे रखना है, क्योंकि ये अगर जल जाते हैं ना तो अच्छा नहीं लगता ये। हम तड़का बना रहे हैं ना तो तड़का देने के बाद यहाँ पर इसको जलाना नहीं है, गैस का मध्यम फ्लेम पर रखना है, तब भी इसको हमने अच्छे से भूनना है। जैसे भुन जाएगा उसके बाद हम डाल देते हैं नाश्ता जो हमने इसके लिए स्टीम किया है। यहाँ पर हरा धनिया डाल सकते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा ताज़ा फ्रेश नारियल हो तो वो भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं, एक फ्रेशनेस भी आ जाती है। हमने इसको भूनना नहीं है क्योंकि जो नाश्ता है ऑलरेडी स्टीम है, गर्म है नाश्ता, तो इसको भूनना भाना कुछ नहीं है। क्रंच देने के लिए हमने यहाँ पर तिल वगैरह डाली थी। नाश्ता तैयार है, बस गर्मा गर्म इसको बच्चों के टिफिन में दे या पूरे परिवार के साथ एंजॉय करें। साथ में मैंने इसके साथ खाने के लिए यहाँ पर एक चटनी बनाई थी, जो कि कच्चे नारियल, हरा धनिया, पुदीना, हरी मिर्च और थोड़ी सी दही डाल करके ग्राइंड की है। एक तो इसको बनाने के लिए तेल बिल्कुल भी नहीं लगता है और ये इतना healthy है कि कभी भी बना सकते हैं। आशा करती हूँ आज की ये रेसिपी आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर रेसिपी ज़रा भर भी आपको ये अच्छी लगे तो इसको लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अपना फीडबैक भी मुझे ज़रूर से दिया करें और कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.